Good morning, class 6th. Okay, now we have already done with the chapter 3, वो हम ऑलरेडी कर चुके हैं, which was playing with numbers. Now we will start our new chapter, which is basic geometrical ideas. ठीक है, इसमें ज्योमेट्री से रिलेटेड कुछ फैक्ट्स होंगे, ठीक है, तो वो हम सीखेंगे, जैसे कि पॉइंट क्या होता है, लाइन क्या होती है, लाइन सेगमेंट क्या होता है, रे क्या होती है। इसका एक ब्रीफ पार्ट हम क्लास फिफ्थ में कर चुके हैं, बट वेरी ब्रीफ। ये थोड़ा अब हम डिटेल में ज्योमेट्रिकल आइडियाज़ को अब हम पढ़ेंगे। तो इसमें हमारे कुछ कॉन्सेप्ट्स हैं, वो मैं आपको पहले बता देता हूँ, and accordingly will be able to answer the questions, क्योंकि इन सारे जो भी ज्योमेट्रिकल शेप्स हैं, लाइन सेगमेंट, लाइन और रे, इन सब की कुछ प्रॉपर्टीज होती हैं और उसी बेस पे आपको क्वेश्चंस दिए जाएँगे जिसको आपको आंसर करना होगा। Okay, now the first thing that is in the geometrical ideas is point. ठीक है, first thing is point. Point क्या होता है? पॉइंट होता है एक पॉइंट, जैसे चार पॉइंट बना दिए मैंने, चार पॉइंट, और उनके नाम दे दिए। इस पॉइंट का नाम ए, इसका बी, इसका सी और इसका डी। ठीक है, और उनको हम लिखते कैसे हैं? Simple, A B C D. But ये याद रखना, ये सारे कैपिटल होते हैं। जब भी मैं आ, कुछ भी चीज़ लिखूंगा, लाइन सेगमेंट, लाइन या कुछ भी लिखूंगा, वो सारे कैपिटल में ही आएंगे। आप पॉइंट को कभी भी ए बी सी डी नहीं लिख सकते, स्मॉल में नहीं लिख सकते। जब भी आप पॉइंट लिखेंगे, लाइन सेगमेंट लिखेंगे, ये सारे capital A B C D होते हैं, ये आप याद रखिएगा। ठीक है, तो यहाँ पे जैसे point A, point B, point C, point D. ठीक है, अब नेक्स्ट होती है line segment. What is line segment? Line segment होती है जो कि शॉर्टेस्ट डिस्टेंस होता है किसी भी दो पॉइंट के बीच में, वो उसकी लाइन सेगमेंट कहलाती है। सपोज करो यही ए बी सी डी ये पॉइंट्स हैं, और ए से बी पे मैंने एक लाइन खींच दी और सी से डी में एक लाइन खींच दी। ठीक है, अब ए से बी पर जाने के बहुत और तरीके हैं, जैसे कि मैं ऐसे भी जा सकता हूं, या मैं ऐसे जा सकता हूं, या मैं ऐसे जा सकता हूं घूम के। ठीक है, लेकिन ये सारे आपकी लाइन नहीं कहलाएंगे। लाइन वही होती है, लाइन सेगमेंट वही होता है जो सबसे छोटा डिस्टेंस होगा दो पॉइंट्स के बीच में, वो होगा आपका लाइन सेगमेंट। जैसे सी और डी है, सबसे छोटा डिस्टेंस सी और डी के बीच में एक सीधी लाइन है। किसी भी जगह पे हमें जल्दी से जल्दी पहुंचना होता है तो हम सीधा भागते हैं ना उसकी तरफ, या ऐसे टेढ़ा मेढ़ा करके थोड़ी जाते हैं हम वहां पे। ऐसे टेढ़ा मेढ़ा करके जाएंगे तो हमें तो बहुत टाइम लगेगा, तो हम सीधा जाते हैं। तो ये जो दो पॉइंट के बीच का डिस्टेंस होता है इसको हम लाइन सेगमेंट कहते हैं। और लाइन सेगमेंट लिखते कैसे हैं? जैसे ए और बी मेरे को लिखना है तो ए बी लिखा और उसके ऊपर एक लाइन खींच दी, सी और डी लिखा और उसके ऊपर एक लाइन खींच दी। इसका मतलब है ये एक लाइन सेगमेंट है। अच्छा, इस लाइन सेगमेंट को मैं उल्टा भी लिख सकता हूं। ये लाइन सेगमेंट सी और डी भी है और डी सी भी है।
ये अगर ए बी है तो बी ए भी है। क्यों मैं इसको लाइन सेगमेंट नहीं कह सकता? यहाँ से शुरू, यहाँ से खत्म, या फिर यहाँ से शुरू और यहाँ से खत्म, ठीक है? मैंने दो, एक लाइन बनाई, ये हो गई आपकी एक्स, ये हो गया आपका ए। तो एक्स से ए ये भी लाइन है और ए से एक्स ये भी लाइन सेगमेंट है। तो इसको मैं कैसे भी लिख सकता हूँ, एक्स ए या ए एक्स, बात सेम ही है, ठीक है? तो ये आपको ध्यान रखना है कि हम इसको उल्टा सीधा लिख सकते हैं, ठीक? Now coming to a line, line अभी हमने पढ़ा लाइन सेगमेंट, ठीक है? सेगमेंट, सेगमेंट मतलब एक टुकड़ा, लाइन का एक टुकड़ा, ये लाइन का एक टुकड़ा है। लेकिन एक लाइन क्या होती है? लाइन एक ऐसी चीज होती है जो कि एंडलेस होती है, जिसका कोई एंड नहीं होता। अब इसमें हमने देखा इसका एक एंड था, एक्स से स्टार्ट हुआ, ए पे खत्म हो गया, ये एंड हुआ ना, या ए से स्टार्ट हुआ और एक्स पे खत्म हो गया। यहाँ पे ऐसा नहीं होता लाइन में, लाइन दोनों तरफ से बढ़ती ही रहती है, ये एंडलेस होती है। बेसिकली लाइन को हम नाप नहीं सकते क्योंकि this is endless, लेकिन एक लाइन सेगमेंट को जरूर नाप सकते हैं, यहाँ से शुरू यहाँ से खत्म। इसका ना कोई शुरुआत है ना कोई एंड है, ठीक है। जैसे सपोज करो दो पॉइंट, ये जो मैंने जब जोड़ा था तो ये बन गया था लाइन सेगमेंट। अगर इस लाइन को मैं यहाँ से आगे बढ़ा दूँ और ये एरो लगा दूँ, मतलब ये चलती जाएगी, ये चलती जाएगी, चलती जाएगी, और इधर मैंने लाइन लगा के इसको एरो कर दिया और यहाँ से भी ये बढ़ती जा रही है, एरो मतलब चलती जाएगी, तो ये आपकी हो गई लाइन, ठीक है। सी डी है, इसको मैंने आगे कर दिया, ये लाइन यहाँ से चलती जा रही है और ये यहाँ से बढ़ती जा रही है, तो ये हो गई आपकी लाइन। लाइन सेगमेंट वो होता है जहाँ पे शुरुआत और एंड का पॉइंट होता है, आगे कुछ नहीं होता। ये हटा दूँ अगर तो ये लाइन सेगमेंट है, लेकिन इसी लाइन सेगमेंट पे अगर मैं आगे एरो लगा दूँ तो ये लाइन बन जाती है। और लाइन को लिखने का तरीका कैसे होता है, ए और बी वही ऊपर लाइन लगाएँगे लेकिन दोनों तरफ एरो लगा देते हैं। लाइन सेगमेंट लिखते हैं हम ऐसे, सिंगल लाइन, लाइन लिखते हैं हम लाइन और दोनों तरफ एरो, ये होता है फर्क, ठीक है। सी और डी लाइन सेगमेंट ऐसे लिखेंगे, लेकिन सी और डी लाइन में हम इनके ऊपर एक दोनों तरफ एरो वाली एक लाइन बनाएँगे। अच्छा, इन लाइंस को एक और तरीके से लिखा जाता है सिंगल लेटर से, जैसे कि ये एक लाइन है, इस पे कोई भी पॉइंट्स नहीं है, कोई भी डॉट्स नहीं है, मैंने इसको डिपिक्ट कर दिया एल। अब याद रखना, जब भी आप किसी भी लाइन का एक सिंगल लेटर में डिस्क्राइब करते हो तो वो हमेशा स्मॉल होता है। ये एल आप ऐसे नहीं लिखोगे, ये आप ऐसे लिखोगे एल, या आप इसको वाई ऐसे लिखोगे, कैपिटल वाई नहीं लिखोगे। जब भी लाइन को हम किसी एक लेटर से डिपिक्ट करते हैं तो हमेशा वो स्मॉल रहता है, बाकी सब में चाहे वो पॉइंट हो, चाहे वो लाइन सेगमेंट हो, चाहे वो लाइन हो, ये वाला जब इसमें दो पॉइंट्स होते हैं लाइन में तो ये कैपिटल आएँगे, लेकिन यहाँ पे जब हम सिंगल लेटर से लाइन को डिपिक्ट करते हैं तो हमेशा स्मॉल आएगा। Small N, small M, small L, small A, small B, जो आप करना चाहो, लेकिन ये स्मॉल आएगा।
ठीक है? अब लाइन और लाइन सेगमेंट में क्या फ़र्क होता है? वो मैंने अभी आपको बताया कि एक लाइन सेगमेंट सपोज़ करो ये पॉइंट्स है A B C D E सारे लाइन में है और इनके ऊपर से एक लाइन जा रही है। ये इधर से बढ़ती जा रही है, इस तरह से बढ़ती जा रही है, ठीक है? तो अब मेरे को पता करना है कि इसमें कितने लाइन सेगमेंट है। ये एक लाइन सेगमेंट है, ये एक लाइन सेगमेंट है, ये भी है, ये भी है ए सी भी है बी डी भी है सी ई भी है ए डी भी है बी ई भी है ए ई भी है। या फिर ये जितने भी मैंने बोले उनका उल्टा भी हो सकता है। ए बी हो सकता है तो बी ए भी हो सकता है बी सी हो सकता है तो सी बी भी हो सकता है डी सी डी हो सकता है तो डी सी भी हो सकता है डी ई हो सकता है तो ई डी भी हो सकता है ए सी हो सकता है तो सी ए हो सकता है बी डी हो सकता है तो डी बी भी हो सकता है सी ई हो सकता है तो ई सी भी हो सकता है ए डी हो सकता है तो डी ए या फिर बी ई तो ई बी या फिर ए ई तो ई ए बहुत सारे लाइन सेगमेंट हो सकते हैं यहाँ पे, ठीक है? बहुत सारे लाइन सेगमेंट्स हैं इसके अंदर। और सिमिलरली लाइन भी कह सकते हैं इसको हम, जैसे कि ये आपकी एक लाइन है, इस पे है A B C D E A B C D E तो ये लाइन कुछ भी हो सकती है ए और बी भी लाइन हो सकती है, ये लाइन है बी सी भी लाइन है सी डी भी लाइन है, ये जा रही है ना सी से आगे जा रही है डी से, अगर सपोज करो ये ये पॉइंट हटा दूँ मैं यहाँ पे तो ये तो सी डी लाइन हो गई, ये सी ई लाइन हो गई, या फिर ये हो गई आपकी बी ई लाइन हो गई, या फिर आपका ए सी लाइन हो गई, या फिर ये तीनों के बीच के छुपा दिए मैंने तो ए ई लाइन हो गई। तो ये लाइन भी इसी तरीके से कितनी भी लाइंस हो सकती हैं इसके अंदर, these are endless lines, okay. तो ये फर्क हो गया आपका लाइन और लाइन सेगमेंट में। Now coming to, अब जब हमने लाइन सीख ली तो लाइंस दो प्रकार की होती है, intersecting lines and parallel lines. हम इंटरसेक्टिंग लाइंस क्या होती है? सपोज करो मुंचुन और दुष्यंत छत पे बैठ के पतंग उड़ा रहे थे। ये मुंचुन, ये रहा मुंचुन, ये मुंचुन की पतंग है, ये पतंग उड़ रही है। ये दुष्यंत है, ये दुष्यंत यहाँ से पतंग उड़ा रहे हैं और ये पेच लड़ा रहे हैं वहां पे, ठीक है। तो ये जो दुष्यंत का धागा हुआ ये हुआ लाइन, एक लाइन, और ये मुंचुन का जो धागा हुआ ये हुई दूसरी लाइन। और जहां पे ये दोनों टकराए, जहां पे इनके पेच लड़े, वो हो गया पी, वो हो गया आपका इंटरसेक्टिंग पॉइंट, जहां पे वो एक दूसरे से टच हुए, ठीक है। तो हम इसको कैसे शो करेंगे? हम इसको शो करेंगे एम एंड डी, मतलब लाइन एम एंड डी। अब लाइन को देखो मैंने स्मॉल लेटर्स में लिखा है। जब मैं एम डी लिख, अगर मैं यहाँ पे एम एंड डी लिखूंगा तो इसका मतलब ये पॉइंट्स हैं, और अगर मैं एम डी छोटा लिखूंगा तो इसका मतलब ये लाइंस हैं, ओके। इसमें कंफ्यूज मत होना। बड़ा एम लिख दोगे तो वो पॉइंट्स कहलाएंगे। अगर मैं लिखूंगा M and D intersect at point P तो समझ में ही नहीं आएगा। एक एम पॉइंट है, एक डी पॉइंट है, एक पी पॉइंट है, एम डी और पी, और एम और डी पी से इंटरसेक्ट हो रहे हैं। कैसे इंटरसेक्ट हो रहे हैं?
ये तो पॉइंट है, ठीक है। जब मैं लिखूंगा small m and small d, मतलब एक छोटी एम जो एक लाइन है और एक छोटी डी जो एक लाइन है, वो इंटरसेक्ट हो रही है पी पॉइंट पे, इसका मतलब ये हुआ। तो ये इसी तरीके से पढ़ा जाता है। आपके जो सवाल आएंगे ना वो ऐसे ही आएंगे और आपको उसके ऐसे ड्रॉ भी करने पड़ सकते हैं। तो आपको ये बहुत ध्यान रखना होगा कहाँ कैपिटल है कहाँ स्मॉल है। कैपिटल पॉइंट्स पे लिखा जाता है, लाइन सेगमेंट्स पे लिखा जाता है। कहीं भी छोटी अगर, अम, अक्षर आ रहे हैं या छोटे अल्फ़ाबेट्स आ रहे हैं, मतलब वो लाइन है, ठीक है। तो M line and D line, ये Munchun line and Dushyant line, D line intersect at point P. अब इंटरसेक्शन के कुछ और एग्जांपल्स बताएं, जैसे कि रोड, रोड चौराहा, एक इधर से रोड जाता है, एक इधर से रोड जाता है, यहाँ पे ट्रैफिक हवलदार खड़ा होता है, तो ये इंटरसेक्शन हो गया, ठीक है। आपके, आपने गांव में, अ, बैलगाड़ी देखी होगी, बैलगाड़ी का पहिए देखे होंगे, तो बैलगाड़ी के पहिए में क्या होता है, ऐसे लकड़ियां लगी होती हैं और जहां से वो सेंटर पॉइंट होता है वो क्या हुआ, वो इंटरसेक्ट पॉइंट है। सपोज करो ये एम लाइन हो गई, ये एल लाइन हो गई, ये एन लाइन हो गई, ये ए लाइन हो गई, तो इन सब का इंटरसेक्शन पॉइंट क्या हुआ, ये पॉइंट हुआ, पॉइंट पी, ठीक है। ये लाइव एग्जांपल्स हैं। अच्छा, अब ये तो हो गया इंटरसेक्टिंग लाइन जो एक दूसरे को क्रॉस करती हैं। अब करते हैं हम पैरेलल लाइंस। पैरेलल लाइंस वो होती है जो साथ-साथ चलती तो हैं लेकिन एक दूसरे को कभी क्रॉस नहीं करती। जैसे कि ये लाइन चल रही है दोनों तरफ, ये इधर जा रही है, ये लाइन जा रही है और ये लाइन जा रही है, ये लाइन जा रही है। अब इसको कहीं तक भी ले जाऊं, ये एक दूसरे को काटेंगी नहीं क्योंकि इन दोनों के बीच का डिस्टेंस इक्वल है। तो ये हो जाती है आपकी पैरेलल लाइंस। लेकिन पैरेलल लाइंस को हम डिपिक्ट कैसे करते हैं? सपोज करो ये एक मैंने लाइन खींची और ये मैंने पैरेलल लाइन खींची, इस लाइन का ये लाइन है डी लाइन, ये लाइन है एम लाइन। तो मैं क्या लिखूंगा, डी स्मॉल पैरेलल मतलब पैरेलल एम, मतलब डी और एम दो लाइन है जो एक दूसरे के पैरेलल हैं। और अगर इन लाइंस पे पॉइंट्स हैं ए बी सी डी, तो लाइन ए बी, लाइन पता है ना कैसे लिखते हैं, ए बी, ए बी उसके ऊपर एक लाइन और दोनों तरफ एरो, ये होगी लाइन ए बी, और सी डी ये होगी लाइन सी डी, ये दोनों पैरेलल है। इन दोनों के बीच में दो लाइनें खींच देते हैं जो कि एक दूसरे से टच नहीं होनी चाहिए, तो इसको हम कहते हैं पैरेलल लाइंस। ये इस तरीके से लिखा जाता है। अब लाइव एग्जांपल्स लाइफ में से ऐसे कौन से पैरेलल लाइंस के, आपका स्केल, स्केल की एक तरफ एज सेंटीमीटर वाली और दूसरी तरफ इंच वाली पैरेलल लाइन से कभी नहीं मिलती और दोनों के बीच का डिस्टेंस सेम है। रेल की पटरियां, एक पटरी दूसरी पटरी से कभी नहीं मिलती लेकिन साथ-साथ चलती रहती हैं, ये हो गई आपकी पैरेलल लाइंस के एग्जांपल्स लाइफ में, ठीक है। तो आपको ये याद रखना है कि इंटरसेक्टिंग लाइंस किसे कहते हैं और पैरेलल लाइंस किसे कहते हैं। Okay, now coming to the last thing which is called ray. Ray, अब रे क्या होती है? रे होती है किरण, सूरज की किरण को बोलते हैं ना रे, सन रेज, तो वो ये वाली रे है। अब रेस में क्या फर्क होता है और लाइन में और लाइन सेगमेंट में, वो आपको बता दूं। पहले आप देखो रे क्या होती है। रे वो होती है जो एक पॉइंट से स्टार्ट करती है और एक डायरेक्शन में चलती है और चलती जाती है।
लाइन क्या करती है? लाइन दोनों जगह चलती है। रे सिर्फ़ एक जगह पे जाएगी। ये सी डी रे है, ये ए की तरफ़ बढ़ती रहेगी। और इसको हम लिखेंगे कैसे? ए बी और एक लाइन। अब यहाँ पे लाइन में क्या करते थे हम? दोनों जगह एरो लगाते हैं, यहाँ पे हम एक जगह एरो लगाएँगे। सी डी और एक एरो लगाएँगे यहाँ पे, ठीक है। अब मैं आपको समझाता हूँ कि लाइन सेगमेंट, रे और लाइन में फर्क क्या होता है, तो आपको समझ में आएगा। लाइन सेगमेंट क्या होता है? लाइन सेगमेंट वो लाइन होती है जिसका एक स्टार्टिंग पॉइंट होता है और एक एंडिंग पॉइंट होता है, और ये दोनों तरफ नहीं बढ़ती, ना ये यहाँ जाएगी ना ये यहाँ जाएगी। ये होगी आपकी लाइन सेगमेंट। रे क्या होती है? रे होती है जो एक जगह बढ़ती है। अब रे ये भी हो सकती है ए बी इसके आगे निकल गई यहाँ पे बढ़ रही है, ठीक है। या फिर अगर मैं ए और बी रे को उल्टा करूँ, मतलब बी से ए की तरफ रे बढ़ रही है, ये एक ही साइड पे बढ़ेगी, दूसरी साइड पे नहीं बढ़ेगी। इसका एक स्टार्टिंग पॉइंट तो होता है लेकिन इसका एंड पॉइंट कोई नहीं होता। लाइन सेगमेंट में दोनों पॉइंट होते हैं, स्टार्टिंग पॉइंट यहाँ पे लाइन खत्म होती है, एंड पॉइंट। रे में स्टार्टिंग पॉइंट तो होता है लेकिन एंड पॉइंट नहीं होता, ये चलती जाएगी चलती जाएगी, या बी से स्टार्ट होगी तो ए की तरफ चलती जाएगी। और लाइन क्या होती है? लाइन का ना कोई एंड पॉइंट होता है ना कोई स्टार्टिंग पॉइंट होता है, दोनों तरफ ही बढ़ती जाती है बढ़ती जाती है, तो ना कहीं से स्टार्ट होती है ना कहीं एंड होती है, ये दोनों तरफ इनफाइनाइट रहती है। अब इनको लिखने के तरीके क्या क्या हैं? ए बी के ऊपर लाइन सेगमेंट। अब इस रे को जो ए से स्टार्ट हो रही है बी की तरफ जा रही है, ए से स्टार्ट हो रही है बी की तरफ जा रही है, और ये रे। और अगर उल्टी रे है बी से स्टार्ट होके ए की तरफ जा रही है तो पहले बी लिखेंगे बाद में ए लिखेंगे और एक एरो लगाएँगे, सिंगल एरो। और लाइन में क्या लिखेंगे? ए बी और दोनों तरफ एरो, या फिर बी ए दोनों तरफ एरो। लाइन सेगमेंट में भी या तो ए बी या फिर बी ए। आया समझ में? लाइन सेगमेंट, रे और लाइन में क्या फर्क होता है? ठीक है, ओके। नाउ एक हम छोटा सा एक एग्जांपल करते हैं, उससे आपको और क्लैरिटी आ जाएगी। एक ये लाइन है, लाइन है, उसमें A B C D E points है, ठीक है। अब मुझे बताना है इसमें लाइन सेगमेंट्स कौन कौन से हैं। तो कोई भी लाइन सेगमेंट हो सकता है, ए बी हो सकता है, बी ए हो सकता है, सी डी हो सकता है, ए डी हो सकता है, ए ई हो सकता है, ई ए हो सकता है, डी ए हो सकता है, बहुत हो सकते हैं, ठीक है। लाइंस कौन कौन सी होती हैं? बहुत लाइनें हो सकती हैं। ए बी लाइन हो सकती है, ए सी लाइन हो सकती है, ए ई लाइन हो सकती है, इसका उल्टा हो सकता है, ई ए लाइन हो सकती है, इसका डी ए या फिर ए डी कुछ भी ले लो, ये लाइन हो सकती है। अब रेस कौन कौन सी हो सकती हैं जो एक पॉइंट से स्टार्ट करेंगी और दूसरी तरफ चली जाएँगी, जैसे ए नहीं सॉरी बी ए बी ए एक रे है, ठीक है। ए बी भी एक रे है, ए बी और ये जा रही है आगे तक, ए बी भी एक रे है, ठीक है। बी सी भी एक रे है या सी बी भी एक रे है, ठीक है। तो इस तरीके से होगा। ओके, नाउ अब मुझे बताना है, अब मैं इस पे ना एक्चुअली दो लाइनें और खींचता हूं ताकि थोड़ा सा और मजा आए इंटरसेक्टिंग लाइंस बने। ये एफ पॉइंट से डी पॉइंट से थोड़ा सा आगे ये एक लाइन और खींच ली मैंने, और ये एच पॉइंट है यहाँ पे, ठीक है, ये एच पॉइंट है। जी पॉइंट सी से होता हुआ एच पे जा रहा है और ये भी एक लाइन है आगे तक, ठीक है। अब समझ में आ गया कौन कौन सी लाइन है। ये एच पॉइंट, ये A B C D E point, ये एफ पॉइंट है यहाँ पे, यहाँ पे कोई पॉइंट नहीं है डी के बाद, ये आगे चलती जा रही है, और यहाँ पे आपका एक जी पॉइंट है। ये बन गया एक फिगर, ठीक है। अब मुझे बताओ कि डी पॉइंट से, डी पॉइंट से कौन कौन सी लाइन इंटरसेक्ट हो रही है। तो डी पॉइंट से कौन सी लाइन आ रही है, एक तो एफ डी लाइन है और एक ये वाली लाइन है, ये वाली लाइन, ये लाइन है ना, एक तो ये लाइन, एक तो ये लाइन, और ये लाइन कौन सी, ये लाइन कोई भी हो सकती है, सी ई हो सकती है, बी ई हो सकती है, ए ई हो सकती है। तो ये दो लाइन सेगमेंट्स इंटरसेक्ट कर रही हैं एक दूसरे से, ठीक है। और इसमें मेरे को बताना है कौन कौन सी इंटरसेक्टिंग लाइंस हैं जो आपको दिखे इंटरसेक्टिंग। यहाँ पे इंटरसेक्ट हो रही है तो F C, sorry F D, F D intersect हो रही है ए ई के साथ, ठीक है, एक तो ये हो गई, और एक ये वाली ये हो रही है जी एच और ए ई। जी एच एक लाइन है, जी और एच ये लाइन है, और ये ए ई के साथ इंटरसेक्ट हो रही है, ठीक है, समझ में आया। तो ये आपकी इंटरसेक्टिंग लाइंस हो गई। अब यहाँ पे देखें कि starting point of ray B D, B D एक रे है, ये है बी और डी, ये बी डी रे है, यहाँ से स्टार्ट हो रही है बी से और डी की तरफ आगे बढ़ती जा रही है। तो स्टार्टिंग पॉइंट क्या होगा उसका? स्टार्टिंग पॉइंट हमेशा ये होता है जहां से स्टार्ट होती है, विच इज बी. इसका डी कभी भी स्टार्टिंग पॉइंट नहीं होगा, बी डी और आगे बढ़ती जा रही है तो बी से स्टार्ट हुई। अगर मैं बोलता कि डी बी एक रे है, उल्टा लिखता, तो डी उसका स्टार्टिंग पॉइंट होता और ये रे उस तरफ चली जाती, डी से स्टार्ट होती है बी की तरफ होते होते आगे चली जाएगी, तो ये डी बी होता, ठीक है। अब जैसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, E is a point on the line segment A D. A D के लाइन सेगमेंट में कोई ई पॉइंट है? पहले तो देखो ए डी कहाँ है, ए और डी ये रहा, ये लाइन सेगमेंट की बात कर रहा हूं मैं, ए और डी मतलब यहां से स्टार्ट यहां से खत्म, वो होता है आपका लाइन सेगमेंट, ठीक है। ये लाइन सेगमेंट पे ई पॉइंट है क्या? नहीं, ई पॉइंट तो इस लाइन सेगमेंट के बाहर है। इसके बीच में कौन से पॉइंट्स है? बी है, सी है, ई नहीं है। लाइन सेगमेंट पे ई पॉइंट नहीं है क्योंकि लाइन सेगमेंट यहां से शुरू होता है और यहां पे खत्म हो जाता है। लेकिन अगर मैं ये पूछूं कि ई पॉइंट है लाइन एडी पे, एडी की जो लाइन है, मतलब लाइन मतलब ये यहां तक, ये जो पूरी है ये पूरी लाइन है, एडी की लाइन पे ई कोई पॉइंट है तो मतलब है।
ई ए डी की लाइन पे तो पॉइंट है, लेकिन लाइन सेगमेंट पे नहीं है। लाइन पे क्यों है? क्योंकि लाइन तो आगे बढ़ जाती है, लेकिन इस सेगमेंट पे ई पॉइंट नहीं है। तो इस तरीके के कुछ ट्रिकी क्वेश्चंस आते हैं। अगर आपको प्रॉपर्टीज पता है लाइन सेगमेंट की, लाइन की, रे की, इंटरसेक्टिंग पॉइंट्स की, तो आप ये आसानी से आप कर सकते हो। तो इसी बेस पे आपकी एक एक्सरसाइज है इस चैप्टर की, which is the first exercise 4.1, 4.1 which is on page number 74। तो ये एक्सरसाइज आपको करनी है। मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ इसमें कैसे है। जैसे कि एक फिगर दिया हुआ है और इसमें आपको 5 पॉइंट्स ढूंढने हैं, एक लाइन ढूंढनी है, 4 रेज ढूंढनी है और 5 लाइन सेगमेंट बताने हैं। वो आप बता सकते हो इजीली। अब name the line which are possible 12 ways. अब यहाँ पे इस लाइन में जहाँ पे 4 पॉइंट्स हैं, यहाँ पे 12 लाइंस हैं। 12 लाइन, इसको 12 तरीके से आप लिख सकते हो, जैसे कि A B, B C, C D, A C, B D, और इनका उल्टा अगर आपने ए बी लिखा है तो बी ए भी लिख सकते हो, बी सी लिखा है तो सी बी भी लिख सकते हो, ए डी लिखा है तो डी ए भी लिख सकते हो। इस तरीके से आपको 12 तरीके से इसको लाइन को डिपिक्ट करना है। और लिखने का तरीका आपको याद रखना, ऊपर दोनों तरफ एरो बनेगा जब आप लाइन लिखोगे। यहाँ पे भी लाइन सेगमेंट होगा तो ऊपर एरो नहीं होगा, रेस में एक तरफ एरो होगा, लाइंस में दोनों तरफ एरो होंगे। तो लिखने टाइम ये याद रखना आपको किस तरह से उसको लिखना है, वो इंपॉर्टेंट है। अब ये एक फिगर दिया हुआ है यहाँ पे और आपसे अलग-अलग सवाल पूछे गए हैं कि line containing point E, E point पे कौन-कौन सी लाइनें निकल रही हैं वो आप बता सकते हो। Line passing through A, A से कौन-कौन सी लाइन पास हो रही है। Line on which O lies, कौन-कौन सी लाइन पे ओ पॉइंट आ रहा है। Two pairs of intersecting line, इसमें दो पेयर आपको बताना है जहां पे लाइन इंटरसेक्ट हो रही है, ठीक है। अब ये एक सवाल है, how many lines can pass through one given point. एक पॉइंट से कितनी लाइन पास हो सकती है और दो पॉइंट से कितनी लाइन पास हो सकती है। दो पॉइंट से तो हमें पता है कितनी लाइन पास हो सकती है। अगर आपके पास दो पॉइंट है तो दोनों पॉइंट पर अगर करना है तो एक ही बार में ऐसा हो सकता है कि लाइन पास हो सके, ठीक है। एक ही लाइन है जो पास हो सकती है, लेकिन एक पॉइंट से कितनी लाइनें पास हो सकती हैं, सोचो कितनी लाइनें पास हो सकती हैं। Infinite, n number of lines pass हो सकती हैं एक पॉइंट से, क्योंकि दूसरा पॉइंट तो है नहीं, एक ही पॉइंट है। ओके, नाउ अब आपको करना है draw a rough figure label suitably in each of the following cases. Point P lies on segment, ये देख रहा है ए बी के ऊपर क्या एक डैश बना हुआ है, इसका मतलब वो हुआ segment. Line segment A B पे एक पॉइंट है पी, ये आपको बनाना है। तो आप क्या करोगे, बहुत आसान है, रुको मैं बताता हूँ कैसे करना है इसको।
सो बेसिकली अगर आपको ये बोला गया है कि point P lies on segment A B, पहले तो एक लाइन सेगमेंट बनाओ ए और बी, ए और बी बना दिया और उसके अंदर एक पॉइंट बना दिया पी, हो गया आपका ये फिगर। जैसे सपोज करो ये है लाइन एक्स वाई, ऊपर दोनों तरफ एरो है तो मतलब ये लाइन है, ये लाइन सेगमेंट नहीं है। तो एक लाइन है एक्स और वाई, एक्स वाई और ये लाइन है, ठीक है। ये इंटरसेक्ट हो, हो रही है एम पॉइंट पे, X Y and P Q intersect at M. तो एक एम पॉइंट है, एक्स वाई एक लाइन है, एक एम पॉइंट है, वहाँ से आपकी पी क्यू लाइन निकल रही है। ये पी और क्यू लाइन कट रही है और कहाँ कट रही है, जिस पॉइंट पे कट रही है वो पॉइंट है आपका एम पॉइंट। तो ये इसका फिगर बन गया। इसी तरीके से आपको फिगर्स बनाने हैं। Line L contains E F but not D. एक लाइन है जिसपे ई एफ तो है बट डी पॉइंट नहीं है। तो ये सोच के बनाओ कैसे बना सकते हो। ओ और पी, ओ पी एक लाइन है, ओ क्यू एक लाइन है जो ओ पे मीट करती है, ठीक है, दोनों में ओ है। ओ पी और ओ क्यू ऐसी लाइन है जो ओ पे मिलती हैं, ठीक है। तो ये आपको बनाना है। अब जो मैंने आपको प्रॉपर्टीज बताई हैं लाइन सेगमेंट्स की, लाइन की, है ना, तो उस प्रॉपर्टीज के बेस पे ये एक लाइन बनी हुई है, ठीक है, उस पे Q M O N P points हैं, तो उस बेस पे आपको इसके ट्रू एंड फॉल्स बताने हैं, ठीक है। जैसे कि O M O N P are the points on line M N, Q M O N P, ये पाँचों points line is on the line M, M N, M N line पे ये पाँचों पॉइंट्स हैं, बिल्कुल हैं, क्योंकि ये लाइन है। अगर ये यहाँ पे लिखता Q M O N P are the points on line segment M N, line segment M N तो ये रहा इतना सा, इस पे सिर्फ एक ही पॉइंट है बीच में ओ, क्यू और पी तो इसके बाहर है। लेकिन अगर ये बोल रहा है कि एम और एन एक लाइन है और उस पे क्यू और पी पॉइंट्स हैं, तो मतलब ये पॉइंट्स हैं। तो इसी तरीके से आप ये सारे आप पढ़ोगे और इस फिगर को देख के आप बताते जाओगे कि ये ट्रू है कि ये फॉल्स है। तो अकॉर्डिंगली आप इसको कर सकते हैं। So now what you have to do, मैंने आपको पूरे इसके प्रॉपर्टीज बताई हैं, मैंने आपको ये भी बताया है कि उनको लिखना कैसे है, लाइन, रे, लाइन सेगमेंट को, पॉइंट्स को, कैपिटल, स्मॉल, इन सब का ध्यान रखना। और इसी बेस पे एक्सरसाइज 4.1 आपको कॉपी में करके मुझे सबमिट करानी है, ठीक है। तो एक बार उसको सबमिट कराइए, then I will check it, फिर हम नेक्स्ट कॉन्सेप्ट पे पहुंचेंगे which is the curves which will be see in next class. तो पहले 4.1 आप मुझे सबमिट कराइए and I will check it and I will revert you back on the same. Okay class, thank you.